साथियों, आज हम इस वीडियो में आपको बताएंगे कि आप के द्वारा अगर किसी भी बच्चे को सत्र 2024-25 में डिलीट कर दिया गया है तो आप उसे किस तरीके से रोल बैक कर सकते हैं। जी हाँ, इसका सीधा सीधा मतलब यह है, यदि बच्चा आपने डिलीट कर दिया है और आप उसे पुनः लाना चाहते हैं तो आपको क्या प्रोसेस करनी होगी। बड़े ही सिंपल प्रोसेस है, इसके लिए आपको कुछ नहीं करना है। सबसे पहले आपको अपनी prerna portal पर लॉगिन करना होगा। जी हाँ, prerna portal पर लॉगिन करने के बाद आपको लेफ्ट हैंड पर एक ऑप्शंस दिख रहा होगा, लर्निंग आउटकम्स। जी हाँ, विद्यालय स्तरीय उपभोग प्रमाण पत्र के नीचे लर्निंग आउटकम का एक आपको ऑप्शंस दिख रहा होगा। आपको कुछ नहीं करना है। सबसे पहले prerna portal पर लॉगिन करने के बाद आपको लर्निंग्स आउटकम पर क्लिक करना होगा, जैसे कि हम अभी करने वाले हैं। लर्निंग आउटकम्स पर क्लिक करने के बाद आपको काफ़ी सारे ऑप्शन दिखाई देते हैं। इसमें हमें student drop out roll back process पर क्लिक करना है। जी हाँ, आपके समक्ष जैसे ही आप लर्निंग आउटकम्स पर क्लिक करते हैं आपको इतने सारे ऑप्शंस दिखाई देते हैं। इसमें से आपको इस वाले option student drop out roll back process पर क्लिक करना होगा। क्लिक करने के बाद आप देखते हैं आपके द्वारा जो भी बच्चे सत्र 2024-25 में डिलीट किए गए हैं, यानी कि करंट सेशन में जो भी बच्चे आपके द्वारा डिलीट किए गए हैं उन सभी का डाटा यहाँ पर उपस्थित होगा। अब लास्ट में आपको ऑप्शंस दिख रहा होगा student rollback का। जी हाँ, आप इसी प्रोसेस से अपने बच्चे को रोल बैक कर सकते हैं, पुनः अपने विद्यालय में ला सकते हैं। तो इसके लिए आपको लास्ट वाले ऑप्शन रोल बैक स्टूडेंट पर क्लिक करना होगा। जैसे ही आप रोल बैक स्टूडेंट पर क्लिक करते हैं आपको इस तरीके से एक ड्रॉप आउट बॉक्स दिखाई देता है। इसमें हम रीज़न डालेंगे, विद्यालय में वापस आना, गलती से डिलीट हो जाना, लगातार अनुपस्थित रहना, डुप्लीकेट पंजीकरण, एक से अधिक विद्यालय में नामांकन, फीस जमा करना व अन्य। आप इसमें से कोई भी उचित ऑप्शन डालकर इसे प्रोसेस को आगे बढ़ा सकते हैं। मान लीजिए हम डालते हैं विद्यालय में वापस आ जाना। इसमें आपको कमेंट करना होगा और स्टूडेंट रोल बैक पर क्लिक करना होगा। इस प्रकार आप करंट सेशन 2024-25 में जो भी बच्चे आपके द्वारा गलती से या जानबूझ के किसी भी परिस्थिति में डिलीट कर दिए गए हैं वो वापस आ सकते हैं। इस प्रकार आप सभी अपने बच्चों को रोल बैक कर सकते हैं, पुनः ला सकते हैं। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। चैनल से जुड़े रहिए, चैनल सब्सक्राइब कर दीजिए। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ कमेंट कीजिए। Thank you.